सबसे पहली बात आप ये जान लीजिए कि चीनी एक धीमा और खतरनाक जहर है और उसे आप जितनी जल्दी छोड़ देंगे आपके लिए वरदान होगा। मैं यहाँ चीनी के नुकसान के बारे में बताने की आवश्यकता नहीं समझता, उसके नुकसान के बारे में सारी दुनिया जानती है। तो सीधे मुद्दे पर आते हैं। यदि आपने चीनी पूर्ण रूप से छोड़ दिया तो पहले एक हफ़्ते तक आपके साथ निम्नलिखित चीज़ें होंगी। आपका जीना मुश्किल हो जाएगा। ये इस कारण होगा क्योंकि चीनी का आदि आपका शरीर बुरी तरह चीनी को खोजेगा। उस समय स्वयं पर संयम रखें और किसी भी परिस्थिति में चीनी खाने से बचें। भले ही आप दो दिन में एक बार चीनी खाते हों, चीनी छोड़ के 24 घंटे के अंदर आपको हर समय ऐसा लगेगा कि जो भी हो, कुछ मीठा अवश्य खाना चाहिए। उस समय संयम रखें। आपको हर घंटे में भूख लगेगी। ये बिल्कुल स्वाभाविक है। आप उस समय चीनी छोड़कर कुछ भी खा सकते हैं। आपको कुछ कमज़ोरी भी हो सकती है। यदि ऐसा लगे तो आप अच्छे से खाना खा सकते हैं, किंतु चीनी को बिल्कुल ना छुए। कुछ लोगों को चक्कर भी आ सकता है। घबराएँ नहीं, ये बिल्कुल स्वाभाविक है। अच्छे से खाना खाएँ। इतना जान लीजिए कि चीनी छोड़ डालने वाले 90 परसेंट लोग इससे घबराकर एक हफ़्ते के पहले ही वापस चीनी पर लौट जाएँगे। किंतु यदि आपने एक हफ़्ते तक चीनी को हाथ भी नहीं लगाया और ऊपर दिए गए विपरीत परिणाम झेल गए तो आप ये समझ लीजिए कि आपने आधे से अधिक लड़ाई जीत ली है। अब यहाँ से आपके शरीर में सकारात्मक बदलाव आएँगे। आपका खाना बहुत अच्छे से पचने लगेगा। यदि किसी को खाना खाने के बाद पेट में भारीपन लगा करता था, वो समस्या पूरी तरह समाप्त हो जाएगी। यदि आप चीनी छोड़ डालने से पहले दिन में केवल दो बार खाने के बाद भी भूख महसूस नहीं करते थे, अब आपको कई बार खाने के बाद भी अच्छी भूख लगेगी और जो भी आप खाएँगे वो आश्चर्यजनक रूप से पचेगा। पाचन संबंधित अन्य समस्या भी समाप्त होगी, जैसे शौच का ढंग से ना होना, पेट फूला लगना इत्यादि। थकावट बिल्कुल नहीं लगेगी और नींद भी कम आएगी। यदि पहले दोपहर में आपको नींद आती थी तो वो समस्या ठीक हो जाएगी। आपकी नींद पहले से जल्दी खुल जाएगी। सवेरे जागने के बाद भी आप अनिद्रा महसूस नहीं करेंगे, एकाग्रता बढ़ेगी। यकीन मानिए, चीनी छोड़ डालने के केवल एक हफ़्ते बाद ही ये सारे सकारात्मक बदलाव होंगे। आपको बहुत अच्छा लगेगा। और यदि आपने चीनी को कम से कम एक दो महीने के लिए छोड़ डी एच दिया, तब असली कमाल आरंभ होगा। आपका वज़न कम होना आरंभ हो जाएगा। यकीन मानिए, ऐसा निश्चित रूप से होगा। अगर आप वज़न कम करने के तरीके आजमा करके थक चुके हैं तो ये आपके लिए रामबाण उपाय है। आपके शरीर का चमदहा पतला होने लगेगा, अर्थात चर्बी घटने लगेगी। आपका पेट यदि बाहर है तो वो सही स्थान पर आने लगेगा।
साथ ही पेट का कड्डी हापन खत्म होने लगेगा और वो लचीला हो जाएगा। ध्यान दें, सिक्स पैक की उम्मीद बिल्कुल नहीं रखें, लेकिन पेट अंदर अवश्य जाएगा। यदि आपने अधिक समय छह महीने से चीनी को पूरी तरह छोड़ा हुआ है तो उसके बाद यदि आप चीनी मिठाई, चाय या कोई अन्य मीठी चीज यदि खाएँगे भी तो वो अब आपको अच्छा ही नहीं लगेगा। मतलब आप चाहकर भी चीनी से बने सामान नहीं खाना चाहेंगे। आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता आश्चर्यजनक रूप से बढ़ेगी। आप कम बीमार पड़ी रहेंगे। यदि डायबिटीज की बीमारी थी तो वो बिना दवाई या इंसुलिन के नियंत्रण में रहेगी। ये आसान लग रहा है ना, पर यकीन मानिए ये है बहुत ही अधिक मुश्किल। विशेषकर पहला हफ्ता तो आपके लिए जैसे नरक के समान होगा। बस वही आपकी परीक्षा होगी। यदि आपने केवल एक हफ्ते स्वयं पर नियंत्रण रख लिया तो आने वाले दिन आपके लिए कम मुश्किल होते जाएँगे और तीन हफ्तों में आपको चीनी की तलब लगना बंद हो जाएगी। तो आपको केवल एक हफ्ते स्वयं पर पूर्ण नियंत्रण रखना है, बाकी चीजें अपने आप हो जाएंगी। तो क्या आप मीठा बिल्कुल भी नहीं खा सकते? नहीं, ऐसा नहीं है। मैंने चीनी छोड़ डालने को कहा है, मीठा नहीं। जमकर फल खाइए, खजूर, अंजीर, किशमिश इत्यादि मीठी चीजें खा सकते हैं। फलों का रस, गन्ने का रस छोड़ डाकर जितना चाहे उतना पी सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि जो कुछ भी प्राकृतिक मीठा है उसे बिना संकोच के खा सकते हैं। चीनी छोड़ कर बाकी जो खाना आप खाते हैं वो खाते रहें, कुछ भी बदलने की आवश्यकता नहीं। बीच में ऐसा समय अवश्य आएगा जब आपको चीनी खाने की अत्यंत तीव्र इच्छा जाग सकती है। यदि उसे रोकना संभव ना हो तो देसी गुड्डा, मार्केट वाला गुड्डा नहीं, उसमें चीनी मिली होती है, निसंकोच खा सकते हैं। लेकिन ध्यान दें, गुड्ड भी तभी खाना है जब बहुत इच्छा हो। गुड़ चीनी से हजार गुणा अच्छी चीज है और इसके कोई विपरीत परिणाम नहीं होते। हालांकि यदि आप डायबिटीज के मरीज हैं तो गुड़ से भी परहेज करें। सबसे जरूरी बात, शुगर फ्री के चक्कर में बिल्कुल भी नहीं पड़िएगा, वो तो चीनी से भी अधिक खतरनाक चीज है। शुगर फ्री खाने से अच्छा है आप गुड्डी ही खाएं। जैसा मैंने बताया कि चीनी पूरी तरह छोड़ने के बाद संभव है आपको हल्का चक्कर आए या पैरों और हाथों में चींटियां काटने सा अनुभव हो। बिहार में उसे झुनझुनी लगना कहते हैं। उस परिस्थिति सबसे अच्छा उपाय गुड्डच या शुद्ध शहद है। थोड़ा सा गुद्धच या शहद खाते ही आप बेहतर महसूस करेंगे, लेकिन हां, तभी जब अत्यंत जरूरी हो। लेकिन निर्णय लेने से पहले चीनी छोड़ देने का मतलब समझ लीजिए। आज 90 परसेंट चीजों में चीनी रहती ही है। इसका मतलब आप कोई मिठाई नहीं खा पाएंगे, चाय कॉफी नहीं पी पाएंगे।
Cold drink, Coke, Pepsi, Fanta, Dew, Thums Up इत्यादि नहीं पी पाएँगे। जूस, फ्रूटी, रसना, माजा, ट्रॉपिकाना इत्यादि नहीं पी पाएँगे। समोसे, चाट या भेल पूरी में मीठी चटनी नहीं ले पाएँगे। Lassi, milk shake, mocktail, cake pastry इत्यादि को भी भूलना होगा। कहने का मतलब है कि आप आज जो खा रहे हैं, उसमें से 70-80 परसेंट चीज़ें आपको छोड़नी होगी, अपना मन मारना होगा। पर यह भी देख लीजिए कि आप क्या पाएँगे। सेहत सुधर जाएगी, वज़न कम हो जाएगा, बीमार नहीं पड़ डढ़ेंगे, खतरनाक बीमारी नहीं होगी, हॉस्पिटल और डॉक्टर के चक्कर से मुक्त हो जाएँगे, बुढ़ापा सुधर जाएगा, बुढ़ापे में किसी पर बोझ नहीं बनेंगे, अधिक जिएँगे और खुश रहेंगे। एक और बात अत्यंत आवश्यक है कि जो आप वयस्क कर रहे हैं, वैसा बच्चों के साथ न करें। चौदह साल से कम बच्चों को मीठे की आवश्यकता होती है। लेकिन आप हर परिस्थिति में उनके लिए चीनी को पूरी तरह गुड्डा से बदल दीजिए। वे हमसे अधिक सक्रिय रहते हैं, इसी कारण मीठे को अच्छे से पचा सकते हैं, पर बच्चों को भी चीनी से दूर रखें। अंत में एक बात कहना चाहूँगा कि अति सर्वत्र वर्जेत, अर्थात किसी भी चीज़ की अति खतरनाक होती है। मीठा शरीर के लिए आवश्यक है, इसीलिए मीठे को कभी भी हंड्रेड परसेंट ना त्यागें। जब बहुत अधिक इच्छा हो तो प्राकृतिक मीठी चीज़ें जैसे गुड़, शहद, खांड, देसी मिश्री इत्यादि अवश्य खाएँ।